Urfi Javed जो इंटरनेट सेंसेशन है, अपने काफ़ी अलग तरीके के ड्रेसिंग सेंस की वजह से काफ़ी जानी जाती है। उनके वीडियोस आए दिन वायरल होते हैं, उनके अलग अलग you know fashion sense को लेकर कई सारे लोग कई सारी बातें करते हैं। कोई उन्हें पसंद करता है तो कोई उन्हें नापसंद करता है, लेकिन हमेशा कैमरा के सामने हंसने वाली, कैमरा के सामने अच्छे अच्छे पोजेस देने वाली और अपने बिजार से और बोल्ड से आउटफिट्स जो है कैमरा के सामने दिखाने वाली अब Urfi Javed जो है काफ़ी सैड हो चुकी है और काफ़ी सैड स्टोरी उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे शेयर की है। आखिर क्या कुछ हुआ है उनके साथ, चलिए आपको बताते हैं। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। आपको बता दें कि Urfi ने अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली है कि किस तरीके से एक ऑयल उन्होंने अमेज़ॉन से मंगाया, जिसके बाद उनके ऊपर उसका काफ़ी बुरा असर हुआ है, उनकी तबीयत ख़राब हो गई और सिर्फ उनकी ही नहीं बल्कि उनके पूरे स्टाफ की, क्योंकि Urfi के साथ उनके स्टाफ ने भी मटर पनीर जो है बनाया था, खाया, सबने उस खाने को एंजॉय किया था जो ऑलिव ऑयल में बना था। लेकिन उसके बाद जो है उनकी आंखें सबकी जो है सूज गई, उन्हें डिजीनेस फील हुआ और कई सारी बातें जो है Urfi ने अपनी स्टोरी में कही है। इस तरीके से उन्होंने अपनी स्टोरी भी अपलोड की है, जहाँ पे उनके फेस को देखिए, उनके आईज़ का जो एरिया आपको दिखाई दे रहा होगा थोड़ा सा पफी टाइप का हो गया है। उसको लेकर उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी में लिखा है कि मैंने अमेज़ॉन से ये ऑलिव ऑयल का आ, जो है एक बॉटल मंगाया जीवो नाम के ब्रांड से, और इस जीवो नाम के ऑलिव ऑयल के ब्रांड को मैंने ऑर्डर करने के बाद आ, मेरे पूरे एंटायर स्टाफ ने और मैंने मटर पनीर खाया जो मेरा फेवरेट था। हमने इसी ऑयल के साथ इस सब्ज़ी को बनाया था और उसके बाद हम सभी लोगों को स्वेलिंग होने लग गई हमारे आइज़ में और हमें फटीग फील हुआ एंड हमें काफ़ी ज़्यादा ड्राउजीनेस भी फील हो रहा था and I suffered the most. मेरे आइज़ अभी भी ड्राई और स्वेल्ड अप है एंड uh, मैं फिर भी आज थोड़ी सी ठीक हूँ एंड मुझे ये पता नहीं था कि एक ऑयल की वजह से ही हुआ है क्या, मैं श्योर नहीं थी। इसके चलते आज मैंने कुछ फ़िश को ग्रिल किया इन द सेम ऑयल और उसके बाद मेरे साथ वही सेम चीज़ हुई जो कल रात को हुई थी। और जब मैंने मेरा तेल बदला तब चीज़ें बैक टू नॉर्मल हुई और तब मुझे पेन नहीं हो रहा था। बट येस, मेरी आंखें अभी भी नॉर्मल नहीं हुई है, मुझे दर्द हो रहा है, स्वेलिंग हो गया है, बट हाँ पहले से थोड़ी बेटर हूँ, इस तरीके से कहती है। और इंस्टाग्राम पे ये ऑलिव ऑयल का जो ब्रांड है उसका पिक्चर डालते हुए लिखती है कि दिस इज़ द ब्रांड, इस तरीके से ब्रांड दिखाती है। वो यहाँ कहती है कि शायद उन्होंने मुझे कोई एक्सपायर्ड पैकेजिंग भेजा, लेकिन से छः से सात लोगों ने सेम चीज़ एक्सपीरियंस करी है तो इसमें कोई कोइंसिडेंस नहीं होगा। इस तरीके से Urfi ने जो है अपना दुख, अपना दर्द जो है बयान किया है सोशल मीडिया के ऊपर। और इससे एक बात तो हमें ज़रूर सीखनी चाहिए कि अब अगर हम ऑनलाइन प्रोडक्ट कुछ भी मंगाते हैं, कुछ भी देखते हैं, first thing that we should check is कि क्या उसकी एक्सपायरी हो गई है। एक्सपायरी डेट चेक करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड Urfi के इस एक्सपीरियंस से अगर हमारे लिए कुछ लर्निंग है तो वो यही है। होप कि Urfi जल्द से जल्द ठीक हो जाए। क्या कुछ है आपको इस पूरे इंसिडेंट के ऊपर कहना है, इस वाक्य के ऊपर क्या कुछ है कहना? Do let me know in the comments. I see you guys soon.